तो हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको अनलिमिटेड, जी हाँ, अनलिमिटेड डायमंड जनरेटर के बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों आज की ये वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी हैकिंग टेक्निक, एक ऐसी कमाल की टेक्निक बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप अपने लिए अनलिमिटेड डायमंड बना सकते हो माइनक्राफ्ट में। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले तो यहाँ पे एक इस तरह से जो है आपको एक स्टिकी पिस्टन रखना है, उसके ऊपर आपको इस तरह से एक स्लाइम बॉल रखना है, स्लाइम का जो ब्लॉक है वो आपको रखना है। यहाँ पे आपको डिग करना है, ऐसे आप लोग इस तरह से डिग कर लीजिए। उसके बाद आपको ऑब्जर्वर ऐसे कनेक्ट करना है, ऑब्जर्वर को कनेक्ट कीजिए। उसके बाद इस तरह से आपको इसे बनाना है। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे आपको इस तरह से डिग कर लेना है पूरी तरह से। तो आपको इस तरह से इसे पूरी तरह से बना लेना है। बनने के बाद यहाँ पे आपको इस तरह से कोबल स्टोन का यूज़ कर सकते हो। आप लोग इस तरह से जो है कोबल स्टोन लगा दीजिएगा ताकि जो है कोई प्रॉब्लम यहाँ पे ना हो। और उसके बाद आप लोग यहाँ से जो है आप लोगों को यहाँ पे इस तरह से इसे बनाना है। बनाने के बाद यहाँ पे इस तरह से जो है आपको एक ब्लॉक डिग करना है ऐसे, और यहाँ से भी आपको एक एक ब्लॉक इस तरह से डिग कर लेना है। डिग करने के बाद यहाँ पे जो है आपको एक ब्लॉक यहाँ पे डिग करना है। यहाँ पे आपको एक साइन जो बोर्ड होता है उसे आपको यहाँ पे इस तरह से लगाना है। तो आपको उसे यहाँ पे इस तरह से अंदर लगाना है। अंदर लगाने के बाद यहाँ पे आप लोग डिग कीजिए, इस तरह से डिग करना है आपको। आप लोग यहाँ से जो है चार ब्लॉक डिग कर सकते हो या फिर आप लोग पांच ब्लॉक भी डिग कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ से जो है एक कमरा बना लेना है। तो यहाँ पे आप लोग इस तरह से एक कमरा बना लीजिए। देख सकते हो गाइज, हम यहाँ पे कमरा बना रहे हैं। तो आप यहाँ पे एक कमरा बना लो। उसके बाद आपको चेस लेनी है, चेस को आपको यहाँ पे प्लेस करना है, हॉपर लेना है, हॉपर को आपको ऊपर यहाँ पे कनेक्ट कर लेना है। इस तरह से आप हॉपर कनेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ से आपको एक सीढ़ी बना लेनी है। आप लोग यहाँ पे सीढ़ी लगा सकते हो। तो यहाँ से आप सीढ़ी बना सकते हो ऐसे। बनने के बाद आप लोग यहाँ पे जो है कोबलस्टोन इस तरह से आप कनेक्ट कर लीजिए। देख सकते हो गाइज, तो हम यहाँ पे इस तरह से कोबलस्टोन को जो है कनेक्ट कर लेंगे। इस तरह से जो है कोबलस्टोन आप लगा दीजिए। बिल्कुल भी वीडियो स्किप मत कीजिएगा। तो आप लोग देख सकते हो हमने इस तरह से जो है कोबलस्टोन यहाँ पे लगा लिए।
आप लोग इस तरह से लगा लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे जो है रेस्टोन यहाँ पे डालना है, यहाँ पे आपको रेस्टोन डालना है और इसके आप आगे आपको एक लीवर लगाना है। तो यहाँ पे लीवर हम लोग यहाँ से ले लेते हैं एक लीवर, और इस यहाँ पे आपको जो है लीवर यहाँ पे लगाना है। लीवर लगाइए। लीवर लगाने के बाद आपको वाटर का जो है वाटर बकेट लेनी है। तो यहाँ पे वाटर बकेट हमें लेनी है और यहाँ पे और यहाँ पे वाटर बकेट जो है आपको डालनी है कुछ इस तरह से, ताकि जो वाटर है वो आपका आगे की तरफ चला जाए। तो इस तरह से आप लोग जो है वाटर यहाँ पे डालिएगा। तो वाटर डाल दीजिए और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि आपका जो वाटर है वो किस तरफ से जो है फ्लो कर रहा है। तो आपको बस इसी तरह से बनाना है। बनने के बाद अब आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले तो अब आपको यहाँ पे एक डायमंड का जो सिल्क टच की मदद से आप डायमंड ब्लॉक तोड़ोगे वो यहाँ पे आपको लेना है। जी हाँ, आप जो डायमंड का ब्लॉक आपने सिल्क टच से तोड़ा है उसे आपको लेना है और यहाँ पे आपको प्लेस करना है कुछ इस तरह से। तो आप इस तरह से प्लेस कर लीजिए। प्लेस होने के बाद अब आपको नीचे आ जाना है और अब आपको सर्वाइवल मोड में चले जाना है। उसके बाद आपको ये मशीन चालू करनी है। आपको एक बार डिक करना है, दूसरी बार आपको करना है और ये मशीन कुछ इस तरह से काम करेगी। अब आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है और आपको अपनी जो चेस है उसे ओपन करना है। तो यहाँ पे थोड़ा वेट करना होगा आपको। तो यहाँ पे जो है आपके ऑटोमेटिक जो है डायमंड यहाँ पे डुप्लीकेट होना शुरू हो जाएंगे। जी हाँ, यहाँ पे थोड़ा धीरे होंगे क्योंकि अगर आप पहली बार यूज़ करोगे मशीन तो ये मशीन थोड़ी स्लो काम करती है, तो थोड़े धीरे धीरे जो है ये काम करेंगे, लेकिन जो है आपके डायमंड यहाँ पे डुप्लीकेट होंगे। और आप इसी तरीके से आप अपने ऑटोमेटिक डायमंड को डुप्लीकेट कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।